Hi traders, this is Guru here. So आज इस सेशन में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे मेरे टूल को यूज़ करके आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर IntradayTrading के लिए या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए किसी भी स्टॉक को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आज की सेशन में हम लोग सिर्फ बात करेंगे कि इंट्राडे में अगर आप किसी भी स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं, चाहे आप बुलिश साइड को स्टॉक में एंट्री बनाना चाहते हैं या फिर बेरिश साइड को स्टॉक में एंट्री बनाना चाहते हैं, तो सिर्फ पाँच मिनट के अंदर कैसे हम स्टॉक को आइडेंटिफाई करें। सो देखिए, ये जो टूल है इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, तो मैं आज आपको सिर्फ एफ एन ओ स्टॉक्स का फीचर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देखिए, यहाँ पे सारे एफ एन ओ स्टॉक्स का डाटा हमने एक ही जगह पे फेच किया है और इस टूल की मदद से हम कैसे हम स्टॉक्स के अंदर ट्रेड करेंगे मैं आपको वो बताना चाहूँगा। देखिए, इस टूल में बहुत सारे पैरामीटर्स हैं ट्रेड करने के लिए। मैं आपको यहाँ पे एक पैरामीटर बताना चाहूँगा आज इस सेशन में, फिर धीरे धीरे आगे जैसे जैसे मैं बढ़ेंगे मैं आपको और चीज़ें बताऊंगा। देखिए, आज अगर आपने ध्यान दिया होगा तो मैंने सुबह एक स्टॉक आपके लिए बाई साइड के लिए रिकमेंडेशन दिया था। उस वो स्टॉक का नाम था जे एस डब्ल्यू स्टील। ठीक है, मैं आपको बता दूं मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, just I am sharing these stocks and this tool for learning purposes. ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये स्टॉक जे एस डब्ल्यू स्टील था। इस स्टॉक को देने का रीज़न देखिए, यहाँ पे देखिए ये हमारा पैरामीटर है, parameter one, parameter two and parameter three. जब भी कोई स्टॉक हमारे तीनों पैरामीटर फुलफिल करता है तो वो स्टॉक हमारे लिए एक बाई साइड के लिए अपॉर्चुनिटी के रूप में हमारे सामने आता है। ठीक है, अगर आपको ध्यान होगा मैंने टेलीग्राम में भी यही चीज़ सुबह लगभग मैंने, आप देख सकते हैं टेलीग्राम, आपको टेलीग्राम दिखाता हूँ पहले देख लीजिए। सुबह मैंने दो स्टॉक दिए थे, today stock buy pick J S W steel and N M D C. ठीक है, दो स्टॉक मैंने दिए थे और मैंने यहाँ पे बाद में फिर मैंने मैसेज लिखा कि keep eyes on J S W steel. ठीक है, और उसके साथ मैंने टारगेट भी दिया था वन थाउजेंड ट्वेंटी सेवन। और ऐसा नहीं कि मैंने खाली बोलने के लिए ये स्टॉक आपको दे दिया, मैंने खुद इस स्टॉक में एंट्री किया और मैंने ट्रेड भी किया। मेरा ट्वेंटी सेवन लगभग मुझे पाँच पॉइंट इस स्टॉक में मिले। ठीक है, क्योंकि थोड़ा मेरा भी एंट्री लेट हो गया, लेकिन फिर भी देखिए मैंने अपना जो टारगेट दिया था मैंने वही टारगेट पे बुक किया। और लास्ट में ये जो स्टॉक भागा है लगभग इसमें हाई बना है, इसने एक हज़ार बत्तीस का हाई मारा। अभी बात यह है कि अगर मैं ये स्टॉक आइडेंटिफाई कर सकता हूँ और हमारे ग्रुप में मैंने ये स्टॉक हमारे टीम मेंबर्स के साथ भी शेयर किया था, टी वी एस मोटर्स भी मैंने शेयर किया था, हीरो मोटो, तो देख लीजिए हमारे ग्रुप में भी कुछ लोगों ने स्टॉक्स में ट्रेड करके पैसा बनाया। तो ये स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। सो, फिर से मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि मैं कोई सेबी रजिस्टर नहीं हूँ, जिस I am making this video for learning purposes. So अभी बात आती है कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि मुझे किस स्टॉक में ट्रेड करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ है कि यहाँ पे इस टूल में लाइव डाटा आपको मिलता है, टिक टू टिक डाटा आता है। यहाँ पे आप देख लीजिए दो तरीके की स्ट्रेटजी है। एक यहाँ पे आप इस कॉलम में देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ स्टॉक्स में ओपन हाई दिख रहा है, कुछ स्टॉक में ओपन लो दिख रहा है। सो बेसिकली आपको अगर स्टॉक्स में ट्रेड करना है तो आपको पता होना चाहिए कि जिस स्टॉक में ओपन हाई बनता है वो स्टॉक बेरिश पोजीशन के लिए अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। ओपन लो के लिए आप बुलिश पोजीशन के लिए उस स्टॉक को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है जी। सेकंड चीज़, अभी हमें खाली blindly open high open low पे ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। हम वो स्टॉक फाइंड करेंगे, अगर मान चलिए मैं कोई बुलिश स्टॉक फाइंड कर रहा हूँ तो मेरा पहला पैरामीटर क्या है कि इस स्टॉक में ओपन लो होना ज़रूरी है। तो जैसे कि आप देखिए जे एस डब्ल्यू स्टील ने हमारा पहला पैरामीटर फुलफिल कर दिया। दूसरा पैरामीटर है कि वो स्टॉक हमारा इंट्राडे में भी बुलिश होना चाहिए, ठीक है। तो आप देख लीजिए जे एस डब्ल्यू स्टील ने हमारा दूसरा पैरामीटर भी फुलफिल किया। तीसरा पैरामीटर है वो स्टॉक हमारा आवरली चार्ट में भी बुलिश होना चाहिए, तो तीसरा पैरामीटर भी हमारा फुलफिल हुआ। चौथा पैरामीटर है ये वाला कि वो स्टॉक हमारा डेली में भी बुलिश होना चाहिए। उसके बाद पांचवा पैरामीटर आप देख सकते हैं, ये पांचवा पैरामीटर है, ये है आपका पैरामीटर वीकली एंड मंथली, ठीक है। जिस स्टॉक में हमारे ये पांचों के पांचों पैरामीटर फुलफिल होंगे हम उसी स्टॉक में बाई साइड का ट्रेड इनिशिएट करेंगे, ठीक है। आज आप देख लीजिए जे एस डब्ल्यू स्टील में पांचों के पांचों पैरामीटर फुलफिल थे। अगर आप ध्यान से देखेंगे ना, पूरा मार्केट आज गिर रहा था, पूरा मार्केट, लेकिन फिर भी हमने बाई साइड का स्टॉक का ट्रेड करके हमने पैसा बनाया, ठीक है। आप अगर आप ध्यान से इस टूल को देखेंगे ना, मैं अगर आपको मार्केट मूवर्स का डेटा दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं most of the stocks are on sell side, ठीक है। सिर्फ बाई साइड में चार पांच स्टॉक ही, पूरा मार्केट गिरने की मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ मार्केट की गिरने की ज़्यादा थी, सेंटीमेंट बेरिश था, फिर भी हमने बाई साइड के स्टॉक में पैसा बनाया, ठीक है। ये रीज़न था। देन एक तो ये पैरामीटर हो गया, एक पैरामीटर मैं और आपको यहाँ पे बोलना भूल गया, इसमें छः पैरामीटर हैं। एक तो पहला पैरामीटर ये हो गया ओपन हाई ओपन लो वाला कि स्टॉक में ओपन लो होना चाहिए अगर बुलिश है, इंट्राडे में बेरिश बुलिश होना चाहिए, आवरली में बुलिश होना चाहिए, डेली में बुलिश होना चाहिए, वीकली एंड मंथली में भी बुलिश होना चाहिए। और छठा पैरामीटर आपका क्या है मैं आपको वो बता देता हूँ। छठा पैरामीटर है आपका कि स्टॉक आपका मार्केट मूवर्स में भी होना चाहिए। सो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा छठा पैरामीटर भी फुलफिल हुआ। जब ये हमारे छः के छः पैरामीटर फुलफिल हो गए तो उस टाइम पे हमने मैंने जे एस डब्ल्यू स्टील में बाई का पोजीशन बनाया, ठीक है।
ओके, और हमारे ग्रुप मेंबर के साथ मैंने कुछ दो स्टॉक्स और शेयर किया था। मैंने हीरो मोटो शेयर किया था और एक मैंने टीवीएस मोटर शेयर किया था। तो आप देख सकते हैं कि एक्यूरेसी ऑफ विनिंग कितनी ज़्यादा हो जाती है अगर आप किसी टूल के ऊपर काम करते हैं। तो इसमें, इस टूल में ऐसे पैरामीटर्स हमने सेट किए हैं। एक तो यहाँ पे इस टूल का बेनिफिट क्या है कि आपको एक तो लाइव डाटा मिलेगा विदाउट मिली सेकेंड डिले, मतलब कि एक मिली सेकेंड का भी डिले नहीं, टिक टू टिक डाटा मिलेगा आपको, ठीक है। जब भी कोई ब्रेकआउट होगा वो जो भी उसमें पैरामीटर वो हाईलाइटेड होगा, जब बेरिश ब्रेकआउट होगा तो उसमें भी बोला, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डिटेल में मिलेंगी, ठीक है। सो अगर आप देखेंगे जो जो स्टॉक मेरे इस टूल में आज रिकमेंड किए हैं, आप सारे जाके स्टॉक्स चेक कर सकते हैं। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। अगर आपको चेक करना है तो आप आज चेक कर सकते हैं, सेल साइड के लिए रिलायंस का स्टॉक चेक कर सकते हैं, ठीक है। और G S W steel bullish के लिए, इंडिया होटल बेरिश के लिए, I C I C bank bearish side के लिए, हीरो मोटो का बेरिश के लिए, H D F C bank, H D F C E M C, ठीक है। उसके बाद भारती एयरटेल, बंधन बैंक, मतलब कि पूरा मार्केट का सेंटीमेंट आज बेरिश था, लेकिन फिर भी देखिए हमने बुलिश साइड का स्टॉक पकड़ा, वो स्टॉक पकड़ा जो सारे पैरामीटर्स फुलफिल कर रहा था। अभी मान के चलिए मुझे किसी स्टॉक में बेरिश पोजीशन बना, तो बेरिश पोजीशन में भी हमारे सारे पैरामीटर्स फुलफिल होना चाहिए। मतलब कि वो स्टॉक हम आपका पहले तो स्टॉक में ओपन हाई होना चाहिए, ठीक है, फिर वो स्टॉक इंट्राडे में भी बेरिश होना चाहिए, आवरली में भी बेरिश होना चाहिए, डेली में भी बेरिश होना चाहिए, वीकली मंथली में बेरिश होना चाहिए। जब ये पाँचों के पाँचों छः के छः पैरामीटर मार्केट मूवर्स में भी होना चाहिए। आप उस स्टॉक के अंदर आंख बंद करके पोजीशन बना लीजिए, बिना चार्ट देखे भी आपका एसएल नहीं होगा। मैं आपको गारंटी के साथ ये चीज़ बोल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे हमने बहुत सारे पैरामीटर्स ऐड किए हैं। अगर मैं आपको अभी पैरामीटर्स की बात करूँ तो चलिए मैं पहले पैरामीटर्स बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे इतने सारे लेवल्स हैं, आप देख लीजिए, मतलब कि daily high, daily low, daily close, daily mean level, daily max level, daily mean level, weekly high, weekly low, weekly close, weekly mean level. मतलब कि स्टॉक बुलिश साइड के लिए हमें तभी रिकमेंडेशन होगा जब ये सारे पैरामीटर्स के सारे प्राइस लेवल्स को स्टॉक पास करेगा, मतलब कि सारे प्राइस लेवल के ऊपर ट्रेड करेगा, तभी वो स्टॉक बुलिश होगा। जब ये सारे लेवल्स के नीचे अगर स्टॉक होगा तभी वो बेरिश होगा। तो इस तरीके से ये टूल काम करता है, मतलब कि इसमें गलती की एक परसेंट भी गुंजाइश नहीं। आपको स्टॉक मिलेगा बिल्कुल एकदम छटा हुआ स्टॉक मिलेगा। जब आप देख लीजिए दो सौ स्टॉक में, ढाई सौ स्टॉक में आपको तीन या चार पाँच स्टॉक ही ऐसे मिलेंगे जो पूरे दिन में आपको अच्छा पैसा बना के दे सकते हैं, ठीक है। सो अगर आप ये टूल, मैं आपको धीरे धीरे इस टूल को यूज़ करना सिखाऊंगा। आज मैंने एक छोटा सा ग्लिम्स दिया है कि इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करना है। हमें वो स्टॉक फाइंड करना है बुलिश के लिए जो सारे पैरामीटर्स फुलफिल करे। Same as it is bearish side भी अगर वो सारे पैरामीटर्स फुलफिल करता है तो हम उस स्टॉक में ट्रेड करेंगे, ठीक है। सो अगर आप ये टूल परचेस करना चाहते हैं तो आपको मैं इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ। देखिए इस टूल में आपके एक तो मंथली सब्सक्रिप्शन, अगर मंथली सब्सक्रिप्शन करते तो आपको उसमें हज़ार रुपये मंथली चार्जेस लगेंगे। अगर आप इस टूल के साथ एनुअल सब्सक्रिप्शन करते हो तो आपको सात हज़ार रुपये चार्जेस लगेंगे। अगर आप वन टाइम पेमेंट करते हो तो इस टूल की जो प्राइसिंग है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है।
ठीक है। अभी इस टूल के साथ आपको मिलेगा क्या क्या, देखिए इस टूल के साथ मैं आपको, अगर आप एक मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इस टूल में आपको एक मास्टर क्लास दूंगा मैं आपको। इस मास्टर क्लास में मैं आपको ये टूल को पूरा कैसे यूज़ करना है, कैसे स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करना है, कैसे एसएल लगाना है, कैसे टारगेट लगाना है, वो सारी चीज़ें सिखाऊंगा, ठीक है। अगर आप मेरा वन ईयर एनुअल प्लान लेते हैं तो उसमें आपको मैं मास्टर क्लास तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में साथ में आपको वन मंथ लाइव ट्रेडिंग मिलेगा, ठीक है। वन मंथ लाइव ट्रेडिंग मतलब कि आप मेरे साथ एक महीना बैठ के लाइव नाइन टू थ्री थर्टी तक ट्रेड कर सकते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, this video is just for education purposes, okay. और सेम एज इट इज़ अगर आप ये मेरा टूल लाइफ टाइम के लिए बाई करते हैं तो उसके लिए इसके साथ आपको दो मंथ लाइव ट्रेडिंग मिलेगी, ठीक है, और साथ में आपको मास्टर क्लास मिलेगी, ओके जी। आप अगर ये टूल ख़रीदना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, ईमेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं, आप चाहो तो टेलीग्राम के थ्रू भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये एक छोटा सा वीडियो है जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे हम लोग स्टॉक, हमारा ये टूल हमें आइडेंटिफाई करके देता है। अगर आप लोग भी मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस टूल के लिए। धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ।